शावन कुरुष्ण प्रतिपदा के अवसर पर सोमनाथ महादेव को विशेश चंद्र दर्शन शंगार से शुशुभित किया गया था सोमनाथ महादेव जो की चंद्र के नाथ हैं चंद्र द्वारा सोमनाथ जोतलिंग की स्थापना की गई थी शास्त्रों के अनुसार दक्ष प्रजापती ने अपनी 27 कन्या चंद्रमा को ब्याही थी लेकिन चंद्रमा का विशेश स्ने सिर्फ रोहिन के तरफ था बाकी की कन्याओं ने जब पिता से इस बात की फरियात की तब दक्ष प्रजापती ने चंद्रमा को क्षैरोग होने का शाप दिया था चंद्रमा निस्तेज हो गए थे और उन्होंने प्रवास क्षेतर में देवाधी देव महादेव की प्राथना की थी करोडो मंत्रो चार और पूजन के बाद सोमनाथ महादेव के रूप में शिवजी प्रसन हुए थे अपनी पूरी जोती एक शिवलिंग में समा कर शिवजी ने पहला जोति लिंग स्वरूप दर्शन दिया था सोमनाथ महादेव आज भी शांती के कारक माने जाते हैं जो भी व्यक्ति व्याधी और उपादी लेकर सोमनाथ आता है महादेव उसकी हर पीड़ा को हर लेते हैं सोमनाथ महादेव को आज विशेश्च तंद्र दर्शन शुंगार किया गया था जिससे दर्शनार्थियों को अलोकिक शांती का अनुभव हुआ था सोमनाथ ट्रश्ट की और से सभी शिव भक्तों को जै सोमनाथ